जल्दी से जल्दी इस वीडियो को Like कीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड कलर के बटन को दबा के सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटे को बजा दीजिए टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं SSC CHSL का प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चंस, जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं आप लोगों को यहाँ पे CHSL का प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चंस कराने वाला हूँ, तो इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखिए, अब बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है ये सेशन। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला क्वेश्चन है, फोर बीट्स का एक समूह क्या बनाता है? आपको इस तरह का चार ऑप्शन दिया रहेगा प्रत्येक क्वेश्चन में, आपको तीन सेकेंड का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा, उसके बाद मैं आंसर बताऊंगा। तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, फोर बीट्स का एक समूह क्या बनाता है? तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number B, nibble. Four beats का एक समूह नीबल बनाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वायु दाब लेखी जिसको बैरोग्राफी भी कहा जाता है, ये किसके द्वारा जो है आविष्कार किया गया था? वैज्ञानिक का नाम बताना है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, लुसियान विधि। लुसियान विधि के द्वारा बैरोग्राफी का आविष्कार किया गया था। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मधुमेह होने का क्या कारण है? तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इंसुलिन का कमी। ठीक है, इंसुलिन के कमी से मधुमेह रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, टेक्टोना ग्रैंडिसलिन किसका वैज्ञानिक नाम है? तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सागौन। सागौन का जो है टेक्टोना ग्रैंडिसलिन वैज्ञानिक नाम है। चलिए फ्रेंड्स, आगे क्वेश्चन है, सी एनिमोन्स किसकी प्रजाति के अंतर्गत आते हैं? तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number B, Nitraria. Nitraria के प्रजाति के अंतर्गत आते हैं कौन? Sea anemones. Okay, next question है फ्रेंड्स, बिल्कुल इजी है और इम्पोर्टेंट भी है। निम्नलिखित में से कौन सा किस कौन किसी परमाणु के अंदर स्थित होते हैं? किसी भी परमाणु के अंदर बीच में क्या स्थित रहता है ये बताना है। ठीक है, तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स। अब देखिए फ्रेंड्स, एक एटम रहता है, एटम के नाभिक में जो है फ्रेंड्स न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स रहता है। ठीक है, और चारों तरफ कौन चक्कर लगाते हैं? इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन भी देख लेते हैं। अगला है फ्रेंड्स, बेकिंग सोडा का यानी कि बेकिंग सोडा क्या होता है? तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number C, sodium bicarbonate. ठीक है, सोडियम बाइकार्बोनेट का सूत्र होता है N A H C O three, sodium bicarbonate. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एलिफेंटा की गुफाएं कहाँ है, यानी कि किस राज्य में स्थित है एलिफेंटा की गुफाएं?
तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number A Maharashtra. Elephanta की गुफाएं महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स आगे की ओर बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सा उत्तर भारत का एक शास्त्रीय नृत्य है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, कथक। कथक जो है फ्रेंड्स भारत का एक शास्त्रीय नृत्य यानी कि उत्तर भारत का एक शास्त्रीय नृत्य है कथक। चलिए फ्रेंड्स आगे की ओर बढ़ते हैं। आगे फ्रेंड्स क्वेश्चन, नदियों में घुली हुई ऑक्सीजन की मात्रा प्रति मिलियन कितनी भाग होती है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पाँच भाग। चलिए फ्रेंड्स आगे की ओर बढ़ते हैं। आगे फ्रेंड्स निम्नलिखित में से किसे आम जलकुंभी भी कहा जाता है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी एकोर्निया। एकोर्निया को आम जलकुंभी भी कहा जाता है। डियर फ्रेंड्स अगर आपको यह वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनकी ज़रूरतें भी पूरी हो जाए। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। आगे रुक्मणी देवी अरुंडेल किसके साथ जुड़ी हुई है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर होगा option number B Bharatanatyam. Rukmini Devi Arundale Bharatanatyam से जुड़ी हुई है। चलिए फ्रेंड्स आगे की ओर बढ़ते हैं। आगे है कौन सा राज्य हरियाणा के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? यानी कि इन चार ऑप्शन में से तीन जो है हरियाणा के साथ अपनी सीमा साझा करता है और इन चार में से कौन नहीं करता है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर होगा option number B Madhya Pradesh, MP. MP जो है फ्रेंड्स हरियाणा के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, किसी ग्रह को एक यानी कि किस ग्रह को एक बौना ग्रह कहकर भी संबोधित किया जाता है, यानी कि बौना ग्रह के नाम से पुकारा जाता है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर आपको जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि बौना ग्रह के नाम से किस ग्रह को बुलाया जाता है या संबोधित किया जाता है। चलिए फ्रेंड्स आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आगे फ्रेंड्स वर्ष दो हज़ार अट्ठाईस सॉरी अठारह सौ अट्ठाईस में स्थापित ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है friends, option number D right होगा, राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय ने 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। चलिए फ्रेंड्स आगे क्वेश्चन है, शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण करवाया, किसकी याद में करवाया था? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर होगा option number C Mumtaz Mahal. Mumtaz Mahal की याद में शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण करवाया था। चलिए फ्रेंड्स आगे है क्वेश्चंस, प्रथम फिल्म फेयर अवार्ड्स में किस अभिनेता ने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड जीता था?
तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा option number C Dilip Kumar. Dilip Kumar ने जो है प्रथम फिल्म फेयर अवार्ड में दिलीप कुमार ने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड जीता था। चलिए फ्रेंड्स आगे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में भौतिक मात्राओं में से कौन सी एक अदिश राशि है? यानी कि इन चारों में से कौन सी जो एक अदिश राशि है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यंग का मापांक जो है एक अदिश राशि है। बाकी ये जो सभी हैं ये क्या है, सदिश राशि है। चलिए फ्रेंड्स आगे है क्वेश्चन, निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा तत्व कमरे के तापमान पर एक द्रव में रूप में पाया जाता है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पारा। पारा जो है फ्रेंड्स कमरे के तापमान पर द्रव रूप में पाया जाता है। चलिए फ्रेंड्स आगे का क्वेश्चन है, आगे है कोई भी व्यक्ति भारतीय प्रधानमंत्री के रूप में अधिकतम कितनी बार सेवारत हो सकता है? यानी कि कोई भी व्यक्ति जो है भारत में रहने वाले कोई व्यक्ति एक प्रधानमंत्री के रूप में जब रहते हैं तो वो कितनी बार प्रधानमंत्री बन सकते हैं? तो फ्रेंड्स इसकी कोई सीमा नहीं है कि वो कितनी बार प्रधानमंत्री बन सकते हैं, जितना हो सके उतना बन सकते हैं, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स आगे क्वेश्चन है, आगे है यदि राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा करते हैं तो इस उद्घोषणा को संसद द्वारा कितने महीने के भीतर समर्थन देना जरूरी है? ठीक है, यदि यदि राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा करता है तो संसद जो है इसको एक माह के अंदर जो है समर्थन देना जरूरी है संसद को, ठीक है। तो इसका right answer option number D हो जाएगा एक माह, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, दीपिका कुमारी किससे संबंधित है, यानी किस किस खेल से संबंधित है? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए तीरंदाजी। दीपिका कुमारी तीरंदाजी से संबंधित है। फ्रेंड्स आपका राइट आपका जो अंतिम क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया था, ये बताना है। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए चाणक्य। अर्थशास्त्र जो है फ्रेंड्स चाणक्य के द्वारा लिखा गया था। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने आपको C H S L S S C C H S L का फर्स्ट प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चंस कराया। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है, साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। अगर आप इसी तरह का एग्जाम बेस्ड क्वेश्चंस पाना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल का आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।